भाई कमाल का प्रोजेक्टर है, auto focus, auto keystone, Dolby audio को भी सपोर्ट करता है। ये है जेब्रोनिक्स का नया pixaplay 17, एक स्मार्ट Android projector है। इसका पूरा ही ना बढ़िया से रिव्यू करने वाला हूं आज मैं, तो वीडियो को स्किप मत करना। जानते हैं कैसा है ये नया Zebronics PixaPlay 17 projector. Unboxing के साथ में करते हैं वीडियो को स्टार्ट। 6000 ल्यूमेंस वाला प्रोजेक्टर है, smart projector है, Android based dual band WiFi को सपोर्ट करता है, क्वाड कोर प्रोसेसर इसमें लिखा हुआ है, ऑटो फोकस और ऑटो कीस्टोन को भी ये सपोर्ट करता है। इसके अलावा इसमें ब्लूटूथ भी आपको मिल जाएगा, स्क्रीन मिररिंग का ऑप्शन भी है। पहले unboxing करते हैं, बॉक्स कंटेंट देखते हैं, सारी स्पेक्स की बात मैं परफॉर्मेंस के हिसाब से करूंगा आगे कि कैसा ये रियल टाइम में परफॉर्म करता है। तो इस बार ये काफी बढ़िया काम किया है कि यहाँ पे एक बैकपैक फ्री दे दिया है। बैकपैक में पीछे एडजस्टेबल स्ट्रैप्स आपको मिल जाते हैं और ऊपर की तरफ भी आपको एक स्ट्रैप मिल जाता है इसको कैरी करने के लिए। तो अच्छा है ना, बिजनेस पर्पज से भी इसको यूज कर सकते हैं। प्रोजेक्टर को आप इसे इजीली कहीं भी कैरी करके ले जा सकते हैं। ऊपर की तरफ में एक पॉकेट है, उसमें कुछ कॉटन स्वैब दे रखे हैं, आगे आपको दिखा दूंगा। नीचे एक प्रोजेक्टर है और ये पूरा पैडेड बैकपैक है, तो यहाँ पे ना हर चीज जो है ना सही से मस्त सेफ रहने वाली है। तो बैकपैक की क्वालिटी मुझे अच्छी लगी। ऊपर की तरफ में एक्सेसरीज का कंपार्टमेंट है। एक्सेसरीज में आपको पावर केबल मिल जाती है, एक HDMI की केबल मिल जाती है और ये है इसका Remote Control. यहाँ पे आपको ट्रिपल ई बैटरी खुद से लगानी होगी। एक पाउच मिलता है जिसमें कॉटन स्वैब है, एक क्लीनिंग क्लॉथ है। इसके अलावा आपको एक छोटा सा पेपर मिलता है जिसमें लिखा है कि आप कैसे लेंस को साफ कर सकते हैं। इसके ऊपर मेरे चैनल पे आपको एक वीडियो भी मिल जाएगा। अब प्रोजेक्टर की बात करते हैं। सबसे पहले इसका फिजिकल ओवरव्यू की बात कर लेते हैं। प्रोजेक्टर के ऊपर में आपको यहाँ पे DOLBY AUDIO लिखा हुआ मिल जाएगा। इसके बारे में आगे चीजें समझाऊंगा। Zeb-PixaPlay 17 की ब्रांडिंग, पावर का बटन मिलता है, बैक का बटन मिलता है और फंक्शनल कीज, इसके ऊपर आपको ब्लू लाइट भी देखने को मिल जाती है। तो प्रोजेक्टर व्हाइट कलर का है और साइड में आपको ग्रे एक्सेंट मिलता है। एक साइड में यहाँ पे ना आपको डस्ट फिल्टर मिल जाता है और डस्ट फिल्टर को ना मैं तो यही कहूंगा वीकली साफ कर लीजिए, क्योंकि डस्ट ही दुश्मन होती है किसी भी इलेक्ट्रॉनिक की। और इस साइड में आपको एक स्पीकर मिल जाता है यहाँ पे, और दूसरी साइड में भी आपको एक और स्पीकर मिल जाता है और फैंस मिल जाते हैं। वेंट्स भी यहाँ पे दबा दबा के दे रखे हैं। टोटल स्पीकर का जो आउटपुट मिलेगा आपको 10 वॉट्स का मिलेगा। पोर्ट्स की बात करें तो यहाँ पे ऑडियो का पोर्ट, HDMI के दो पोर्ट मिल रहे हैं, USB के दो पोर्ट और IR sensor. नीचे की तरफ में आपको एक पावर ऑन ऑफ के लिए स्विच मिल जाता है, तो ये अच्छा है, यहीं से ऑफ कर सकते हैं। लेंस के ऊपर कैप लगी हुई है, आगे जेब्रोनिक्स की ब्रांडिंग, दो कैमराज यहाँ पे लगे हुए हैं। ये दोनों कैमराज आपके ऑटो फोकस और ऑटो कीस्टोन में काम आने वाले हैं। इस प्रोजेक्टर को आप Ceiling mount भी कर सकते हो और नीचे रबड़ पैडिंग दे रखी है, अगर किसी सरफेस पे टेबल पे रखते हो तो स्किड नहीं करेगा जल्दी से। एक नट भी यहाँ पे दे रखा है जिसकी मदद से इसकी हाइट को आप टिल्ट कर सकते हो अगर आपने किसी सरफेस पे इसको रखा हुआ है तो। नीचे वेंट्स भी आपको मिल जाएंगे। रिमोट पे भी आपको एक ब्लू लाइट देखने को मिलती है। वैसे तो ये ऑटो फोकस जो है अपने आप ले लेता है, लेकिन अगर रिमोट से भी इसका फोकस आप एडजस्ट करना चाहें तो उसको भी आप यहाँ पे बटन की मदद से एडजस्ट कर सकते हैं।
अब इसकी रियल टाइम परफॉर्मेंस चेक करते हैं और सारी जितनी भी स्पेक्स हैं उसकी बात करते हैं। projector को मैंने ऑन कर दिया है और यहाँ पे भी तो मैंने बहुत ही कम डिस्टेंस पे रखा हुआ है, सब चीजें बताऊंगा वीडियो में। अब ये सारा पार्ट आपके लिए मेन होने वाला है। व्हाइट वॉल पे हम चलते हैं। यहाँ पे 20 वॉट की एक ट्यूबलाइट अभी ऑन है, तो इसी लाइट कंडीशन में मैंने projector को ऑन कर दिया है। projector को पहले मैं काफी टेस्ट कर चुका हूं, projector कुछ दिनों से मेरे पास में है। अब यहाँ पे जैसे ही ऑन करते हैं, जेब्रोनिक्स फॉर लाइफ यहाँ पे लिखा आया है और उसके बाद लोडिंग लिखा आता है। बूट टाइम की बात करूं तो तकरीबन 40 सेकंड्स का टाइम यहाँ पे लगता है। ऑन होते ही सबसे पहले ये ऑटो फोकस होता है। अब देखिए मैं projector को हिला रहा हूं, ऑटो फोकस इसने ले लिया है और यहाँ पे अब की स्टोन करेक्शन भी जो है अपने आप हो जाएगा। अब देख सकते हैं यहाँ पे की स्टोन करेक्शन हो चुका है। 4 पॉइंट की स्टोन करेक्शन आपको ऑटोमेटिकली यहाँ मिल जाएगा। तो फोकस और कीस्टोन ऑटोमेटिकली तो काफी सही तरीके से काम करता है, लेकिन अगर रिमोट से भी करना चाहें एडजस्ट होगा सब मोटर के थ्रू ही। तो यहाँ नीचे एक बटन दे रखा है, इस बटन को आप जैसे ही दबाएंगे तो प्रोजेक्शन सेटिंग्स आपको यहाँ मिल जाएंगी। प्रोजेक्शन मोड को चेंज कर सकते हैं, ऑटो कीस्टोन को ऑन या ऑफ कर सकते हैं अपनी मर्जी के हिसाब से, जैसा भी आपकी रिक्वायरमेंट है। मैनुअल कीस्टोन का ऑप्शन भी यहाँ पे मिल जाता है, तो 4 पॉइंट कीस्टोन यहाँ से भी अगर आप एडजस्ट करना चाहें तो रिमोट की मदद से उसको भी कर सकते हैं। ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। मैनुअल फोकस का ऑप्शन भी यहाँ पे आपको मिल जाता है। बाकी अगर आपको projector नहीं हिलाना और स्क्रीन को छोटा बड़ा करना है तो digital zoom in zoom out का ऑप्शन भी आपको यहाँ पे मिल जाता है। ये एक अच्छी चीज़ है, इसको मैं पर्सनली पसंद करता हूँ। बाकी करेक्शन सेटिंग्स का ऑप्शन भी मिल जाता है। लाइट्स अभी भी ऑन है और इस तरह से इसका इंटरफेस देखने को मिलता है। अभी मैं लाइट्स को ऑफ कर दूंगा। यहाँ पे 6000 लुमेंस की ब्राइटनेस है और कॉन्ट्रास्ट रेशियो जो है इसका स्टैटिक कॉन्ट्रास्ट रेशियो है 1000:1 का, और स्टैटिक कॉन्ट्रास्ट रेशियो जो होता है ना वो मोर एक्यूरेट होता है। तो यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट भी इसका सही लगा। बाकी आगे कंक्लूजन में मैं सब आपको बताऊंगा। ऐप स्टोर करके एक इसमें मिलता है जिससे आप ऐप्स को डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी इसमें आपको गूगल प्ले स्टोर का ऑप्शन भी मिलता है। ये गूगल प्ले स्टोर का इंटरफेस है। लाइट्स को मैंने ऑफ कर दिया है। पहले बात करते हैं कॉर्नर जिसके ब्लर होते हैं या नहीं। तो देखिए यहाँ पे 120 इंचेस की स्क्रीन को मैंने प्रोजेक्ट कर दिया और कॉर्नर्स ब्लर नहीं मिले हैं मुझे। यहाँ पे कीस्टोन करेक्शन काफी अच्छे से काम कर रहा है। तो बिजनेस पर्पज से भी आप इस projector को यूज कर सकते हैं। वाईफाई सेटिंग मिल जाएगी, डुअल बैंड वाईफाई है इसमें, ब्लूटूथ की सेटिंग ब्लूटूथ वर्जन 5.1 है इसमें। बाकी सिस्टम अपडेट्स का, लैंग्वेज सेटिंग का ऑप्शन आपको इसमें मिल जाता है, एप्लीकेशन सेटिंग्स मिल जाती है। सिस्टम में बात करें तो यहाँ पे एंड्रॉइड 9 दिखा रहा है, रैम और रोम यहाँ पे आपको दिखा रहा है। वन जीबी की रैम है इसमें और थर्टी टू जीबी की रोम है इसमें। बाकी यूजेबल कितनी है वो आप सामने यहाँ पे देख सकते हैं। डेढ़ मीटर की दूरी पे आपको 50 इंच की स्क्रीन मिल जाएगी और साढ़े छह मीटर की दूरी पे projector को रखते हैं तो तकरीबन 224 इंच की स्क्रीन आपको मिल जाएगी। यहाँ पे मैंने जियो सिनेमा इसमें इंस्टॉल किया था, कुछ मूवीज वगैरह मैंने इसमें एंजॉय करी हैं। ऑब्वियसली मूवी तो मैं यहाँ पे प्ले करके नहीं दिखाऊंगा। पहले मैं यूट्यूब पे एक फुल एचडी वीडियो प्ले कर रहा हूँ। यहाँ पे जेब्रोनिक्स का ही मैंने ऐड प्ले कर दिया है और उसके बाद में जेब्रोनिक्स का ही इसी प्रोजेक्टर का जो ऑफिशियल एड है उसको भी प्ले कर दिया है। ये एक फुल एचडी प्रोजेक्टर है और यहाँ पे फुल एचडी वीडियोस को सपोर्ट करता है ये यूट्यूब पे। लेकिन अगर आप अपना एंड्रॉइड टीवी बॉक्स लगाते हैं या फिर फायर टीवी स्टिक, तो इस तरह के 4K सैंपल्स को अगर आप प्ले करते हैं तो इस तरह के कलर्स आपको देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे मैं काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस हुआ हूँ इसकी पिक्चर क्वालिटी और कलर्स को लेके। मुझे तो भैया बहुत मज़ा आया, इसकी जो एक्यूरेसी है ना कलर की, वो काफ़ी सही लगी है यहाँ पे। तो सिनेमा वगैरह के लिए, होम सिनेमा वगैरह के लिए काफ़ी अच्छी चीज़ है। सैंपल्स मैं यहाँ पे आपको और भी दिखा देता हूँ। कुछ इस तरह के सैंपल्स भी मैंने यहाँ पे प्ले किए हैं और इन सैंपल्स में भी जो है कलर्स आप देख सकते हैं कितने बढ़िया यहाँ पे लग रहे हैं। Android projector है तो आप इसमें ऐप्स को इंस्टॉल कर सकते हैं। यूट्यूब तो देखो यहाँ पे प्ले कर सकते हो आप फुल एचडी में, लेकिन अगर आप ओटीटी का मजा लेना चाहते हो और एक्चुअल में सिनेमा वाला फील ओटीटी का लेना चाहते हो तो फिर तो फायर टीवी स्टिक या एक सर्टिफाइड एंड्रॉइड टीवी बॉक्स लगाना बनता है इसमें। इस प्रोजेक्टर पे आप HDMI के थ्रू तो कोई भी चीज़ को कनेक्ट कर सकते हैं, कोई भी डिवाइस आपके पास में अगर है तो। बाकी USB से आप चाहें तो अपना कोई हार्ड डिस्क या पेन ड्राइव भी कनेक्ट कर सकते हैं। पेन ड्राइव मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर दी है और मेरे अब मैं वो सैंपल्स प्ले करूंगा ना जिन्हें मैं पर्सनली काफ़ी ज़्यादा पसंद करता हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कलर्स कितने शानदार लग रहे हैं। ये जो क्वालिटी मिल रही है ना, डेफिनेटली काफ़ी ब्राइट क्वालिटी है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी है। इवन डे लाइट में भी ये प्रोजेक्टर अच्छी तरीके से परफॉर्म करता है। वैसे तो प्रोजेक्टर का असली मजा डार्क में ही आता है, लेकिन हल्की फुल्की लाइट अगर विंडो से भी आ रही है आपको इस तरह की क्वालिटी देखने को मिल जाएगी। अभी तक मैंने जितने भी Projectors का रिव्यू किया है ना, मैंने सिर्फ फुल एचडी Projectors का ही रिव्यू किया है। ये अभी तक का वन ऑफ द बेस्ट और brightess projector मुझे लगा है आज की डेट में। नो डाउट पिक्चर क्वालिटी इसकी काफी बढ़िया लगी मुझे। इस प्रोजेक्टर में आपको DOLBY AUDIO का सपोर्ट मिल रहा है, यानी कि DOLBY AUDIO को ये डिकोड कर लेता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप मान लो फायर टीवी स्टिक कनेक्ट करते हो और उसमें कोई वीडियो प्ले करते हो जिसमें DOLBY AUDIO का सपोर्ट है, तो नॉर्मल बहुत सारे Projectors ऐसे होते हैं जो DOLBY AUDIO को सपोर्ट नहीं करते, वहां पे आउटपुट म्यूट रहता है। लेकिन यहां पे अगर आप उस फाइल को प्ले करते हो तो उसके ऑडियो को ये डिकोड कर लेगा और यहां पे आपको वो ऑडियो क्लियरली सुनाई देगा। अब ऑडियो का साउंड का सैंपल कैसा है वो आप यहां पे सुन लो।
भाई नो डाउट स्पीकर काफी पावरफुल हैं इसके। दो स्पीकर इसमें दोनों तरफ दे रखे हैं, पांच पांच वॉट के स्पीकर्स हैं, टोटल आउटपुट 10 वॉट्स का मिलता है। और मजे की बात यह है कि यहाँ पे बेस भी फील होता है और डिस्टॉर्शन बिल्कुल भी नहीं लगी फुल वॉल्यूम पे भी। अब यहाँ पे जो मैं सैंपल्स आपको दिखा रहा हूँ ये बेसिकली मोबाइल से मैंने शूट किए थे कभी, और मैंने एक पिछले वीडियो में भी आपको ये सैंपल्स दिखाए थे। ये सैंपल्स मेरे मोबाइल के हैं। फिलहाल में तो मैं इसे USB से प्ले कर रहा हूँ, लेकिन इसमें आप चाहें तो मोबाइल को भी स्क्रीन कास्ट कर सकते हैं। मूवीज़ वगैरह देखनी है वो भी आप एंजॉय कर सकते हैं। मैंने काफ़ी एंजॉय किया है इस प्रोजेक्टर को रिव्यू बनाने से पहले, मुझे तो बहुत मज़ा आया। इंटरफेस इसका मुझे काफ़ी सही लगा, कोई लैग नहीं है। Miracast का ऑप्शन है, क्योंकि मेरे पास में एंड्रॉयड फ़ोन है, मैंने एंड्रॉयड फ़ोन को यहाँ पे कास्ट किया है। अगर आपके पास में कोई iOS device है, आईफोन वगैरह है, उसको भी आप स्क्रीन कास्ट कर सकते हैं। स्क्रीन कास्ट के दौरान आपको डिले थोड़ा सा मिलेगा, बहुत ज़्यादा नहीं मिलेगा, बहुत ही कम नोटिस होता है, लेकिन स्क्रीन कास्ट बढ़िया से काम करता है। बाकी इस प्रोजेक्टर में आपको रिकमेंडेशंस मिलती रहेंगी, जिस टाइप का भी आप कंटेंट देखते हैं, म्यूजिक हो, वीडियोस हो, उस तरह की रिकमेंडेशंस आपको यहाँ पे देखने को मिलती रहेंगी। मैंने प्ले स्टोर से कुछ ऐप्स डाउनलोड की थी और एक फालतू सी चाइनीज ऐप भी इसमें डाउनलोड हो गई, जिसको मुझे अब अनइंस्टॉल करना पड़ेगा। बाकी इसमें यूट्यूब तो फुल एचडी में प्ले होता है, नेटफ्लिक्स वगैरह या प्राइम वीडियो चलाना है तो फिर तो मैं यही कहूँगा कि उसका अगर असली मज़ा लेना है तो फिर आप फायर टीवी स्टिक या सर्टिफाइड एंड्रॉयड टीवी बॉक्स को ज़रूर इसमें कनेक्ट करना, मज़ा आएगा। जितना भी टेस्ट किया है, ऑटो फोकस, ऑटो कीस्टोन अच्छे तरीके से काम करता है। आप इसमें हीटिंग इशू की बात करें तो सर्दियों का समय है, हीटिंग इशू एज सच नहीं मिला। चार चार पाँच पाँच घंटे मैंने इस प्रोजेक्टर को यूज़ किया है। पेन ड्राइव के थ्रू अगर आप कोई वीडियो फॉर्मेट प्ले करते हो तो ऑलमोस्ट सारे ही वीडियो फॉर्मेट्स को ये प्रोजेक्टर सपोर्ट करता है। बाकी बिजनेस के लिए आप लेके जा रहे हो तो डायरेक्टली पेन ड्राइव से भी बहुत सारी फाइल्स को प्ले कर सकते हो और लैपटॉप से भी कनेक्ट कर सकते हो। वेट की बात करूं तो तकरीबन सवा दो किलो इसका वेट है। बैकपैक तो साथ में मिला हुआ है, ईजिली कहीं भी कैरी आप इसको कर सकते हो। मैं अपना ओपिनियन देता हूं इस प्रोजेक्टर के बारे में। देखिए यहाँ पे जो 6000 ल्यूमेंस मेंशन कर रखा है ना, वो एक्चुअली में फील होता है। और मैंने नोटिस किया है जेब्रोनिक्स के जितने भी Projectors आए हैं यहाँ पे एक्चुअल नंबर ऑफ ल्यूमेंस आपको मिलता है। बाकी रही इसके कॉन्ट्रास्ट रेशियो के बाद, तो जेब्रोनिक्स से मैंने इस बारे में बात की थी और यहाँ पे जो कॉन्ट्रास्ट रेशियो है one thousand is to one static contrast ratio है। और अगर स्टैटिक कॉन्ट्रास्ट रेशियो की बात करें तो वो ज़्यादा एक्यूरेट होता है compare to dynamic contrast ratio. इस प्रोजेक्टर को आप Ceiling mount कर सकते हैं ऑफिस में भी, घर में भी। ये दोनों ही पर्पस से आपका जो है काम बढ़िया कर देगा। पिक्चर क्वालिटी मुझे यहाँ पे काफ़ी लगी, ब्राइटनेस काफ़ी अच्छी है इसकी और इंटरफेस भी इसका ठीक है। बाकी DOLBY AUDIO एनकोडिंग का सपोर्ट आपको इसमें मिल जाता है। ब्लूटूथ का ऑप्शन भी है, ब्लूटूथ से आप अपना ब्लूटूथ स्पीकर वगैरह कनेक्ट कर सकते हैं। रिमोट की बात करूं तो रिमोट को जरूरी नहीं है, कुछ Projectors में होता है ना बार बार रिमोट को प्रोजेक्टर की तरफ करना पड़ता है तब रिमोट काम करता है। हालांकि I R based remote है, लेकिन स्क्रीन की तरफ पॉइंट करते हुए भी रिमोट सही तरीके से काम करता है। यहाँ पे इसमें जो ये ऑटो कीस्टोन और ऑटो फोकस दे रखा है ना, ये मुझे एक्चुअली में सही लगा। ऑटो फोकस कई बार थोड़ा स्लो काम करता है, लेकिन एक्चुअल रिजल्ट आपको दे देता है, फोकसिंग ठीक से कर देता है। ऑटो कीस्टोन भी मुझे काफी बढ़िया लगा। बाकी digital zoom in zoom out का ऑप्शन जो दे रखा है वो भी अच्छा है कि स्क्रीन को आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा कर सकते हैं बिना projector को आगे पीछे करे। इस projector को मैंने चार पांच घंटे यूज किया है और हीटिंग इश्यूज एज सच नहीं मिले। अभी तो मौसम भी सर्दियों का है, लेकिन लॉन्ग टाइम के लिए आप इस projector को यूज कर सकते हैं। कलर्स यहाँ पे वाइब्रेंट जरूर मिलते हैं, लेकिन कलर की कोई स्पेसिफिक सेटिंग इस projector में नहीं है, होती तो बढ़िया होता। लैंप लाइफ की बात करूं तो थर्टी थाउजेंड आवर्स की लैंप लाइफ आपको यहाँ पे इस projector में मिल रही है। एक साल की वारंटी के साथ में ये projector आता है। जो इसका प्राइस है वो है twenty four thousand triple nine और इस प्राइस पॉइंट पे ये projector की जो क्वालिटी है, परफॉर्मेंस है, वो मुझे काफी सही लगी। तो आप इसको चेकआउट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है। कोई सवाल है तो कमेंट कीजिए, जवाब दूंगा। अगले वीडियो में दिखाऊंगा कुछ और गैजेट्स।